चलिए दोस्तों, कुछ ही देर में भारत और यूएसए के बीच, मतलब यूएसए वर्सेस इंडिया के बीच अगला t20 world cup का मैच होने वाला है, जिसकी 10 ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जिससे आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं, बड़ी लीग भी जीत सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर क्लिक कर लेते हैं। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो कोई बात नहीं, नीचे तो क्रिएट टीम का ऑप्शन मिल ही जाता है, लेकिन साथ साथ आपको ऊपर my team का जो ऑप्शन मिलता है वहाँ पे जाके भी आप टीम बना सकते हैं। और यहाँ पर जाकर मल्टीपल टीम बनाना थोड़ा आसान होता है, तो ये यहाँ पर देख सकते हैं। इसी वजह से मैंने 10 टीम्स बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके my team पर क्लिक करके प्रीव्यू करके दिखाऊंगा सभी टीमें किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाए, जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलते रहो, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं my team पर क्लिक करके, और पहली टीम मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो देखेंगे तो यहाँ पर ऋषभ पंत रहेंगे, ग्रोस रहेंगे, यहाँ पर दोनों कीपर अच्छे खासे हैं और अभी तक परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है। उसके बाद मेरे पास रहेंगे रोहित शर्मा, विराट कोहली और ए जोन्स। ए जोन्स ने भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है, तो इसीलिए इनको भी मैं इस टीम में रखूंगा। कोरे एंडरसन हम सबको पता है न्यूजीलैंड की तरफ से खेलते थे और काफ़ी ज़बरदस्त खेलते थे, तो इसीलिए कुछ टीमों में इनको ज़रूर लूँगा। अक्षर पटेल रहेंगे, हार्दिक पांड्या भी रहेंगे और उसके बाद जसप्रीत बुमराह ऑफकोर्स रहेंगे, अर्शदीप ऑफकोर्स रहेंगे और नेत्रावलकर भी हमारे पास ऑफकोर्स रहने वाले हैं। तो इस तरह से टीम देख सकते हैं काफ़ी अच्छे और संतुलित है। अ, कैप्टन की बात करूँ तो वो विराट कोहली को कैप्टन बनाऊंगा और साथ ही साथ हार्दिक को वाइस कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि मुझे लगता है इन दोनों पर भरोसा करना काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ, आप उल्टा चेक करना चाहे तो कर सकते हैं। पांड्या बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हैं तो इसलिए कैप्टन बना सकते हैं और कोहली को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं या फिर इसी तरह से भी रख सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम पर चलते हैं। अब दूसरी टीम में मैं सिर्फ ऋषभ पंत के साथ ही जाऊंगा एज ए विकेट कीपर। उसके बाद मेरे पास रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, ए जोन्स, इस तरह से तीन बल्लेबाज रहेंगे। ऑलराउंडर में हार्दिक पांड्या और कोरे एंडरसन ही रहेंगे और गेंदबाजी में जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, अर्शदीप सिंह, नेत्रावलकर और यहाँ पर देख सकते हैं एन केंजे, ये भी एक मेरे पास अच्छा ऑप्शन रहने वाला है, क्योंकि इन्होंने भी अच्छा अभी तक केंजिंगे अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो इसलिए इनको भी लेना फायदेमंद साबित हो सकता है। इस टीम का कैप्टन मैं सीधे बना दूंगा सूर्य कुमार यादव को। ये थोड़ी टीम ज़्यादा रिस्की है क्योंकि मैं सूर्य कुमार को कैप्टन और कोरे एंडरसन को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। दोनों अभी तक इस पूरे सीरीज में कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाए, लेकिन अगर कर जाए तो हम सबको पता है किस तरह से खेल सकते हैं, इसीलिए इन दोनों के साथ एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन मैं जाना चाहूँगा। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं या फिर अगर आपको चेंज भी करने हैं कैप्टन वाइस कैप्टन तो वो भी आप कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं। तीसरी टीम पर हमें चलना है।
तीसरी टीम की बात करूँ तो ग्रोस को मैं लूँगा, इसके बाद किसी और कीपर को नहीं लूँगा, क्योंकि मैं हर एक को ऑप्शन आपको देना चाहता हूँ जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। उसके बाद रोहित शर्मा, विराट कोहली और रोनिक इस तरह से और जोन्स, इस तरह से चार बल्लेबाज मेरे पास रहने वाले हैं। जिसके बाद मेरे पास अगर देखेंगे तो रविंद्र जडेजा, कोरे एंडरसन, हार्दिक पांड्या और शिवम दुबे। हालांकि मुझे लग रहा है कि शिवम दुबे प्लेइंग इलेवन में रहेंगे या नहीं रहेंगे, थोड़ा मुश्किल फैसला है, पर मैं इनको कुछ टीमों में ज़रूर लेना चाहूँगा अगर रहते तो। जसप्रीत बुमराह और नेत्रावलकर ये दोनों अपनी अपनी टीमों के लिए ज़बरदस्त गेंदबाजी कर चुके हैं, तो इसीलिए इन दोनों को साथ में ले लूँगा। यहाँ पर भारत की तरफ से सबसे एक्सपीरियंस अगर देखेंगे तो हमारे पास रोहित शर्मा और विराट कोहली दोनों हैं और इन दोनों को ही मैं कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। सिर्फ इतना आप कर सकते हैं कि आप, मैंने रोहित शर्मा को कैप्टन और विराट कोहली को वाइस कैप्टन बनाया, आप चाहे तो विराट कोहली को कैप्टन और रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। लेकिन फिलहाल टीम बहुत ही बढ़िया है, आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और अब हमें चौथी टीम पर चलना है। वो किस तरह से हम बनाएंगे वो भी देख लेंगे। तो चौथी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर ऋषभ पंत, ए ग्रोज और मट एम पटेल, मतलब मैं आपको ऑलरेडी बोल चुका हूँ, हर एक ऑप्शन आपको दे सक देना चाहता हूँ जो आज ग्रैंड लीग आपको जिता सकता है। रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव, ए जोन्स, इस तरह से चार बेस्ट बल्लेबाज भी रहेंगे। अक्षर पटेल, हार्दिक पांड्या दो ही ऑलराउंडर रखूंगा और जसप्रीत बुमराह और नेत्रावलकर इस तरह से दो ही गेंदबाज इस टीम में रहने दूंगा। तो कुल मिला के एक अच्छी टीम लग रही है और ज़बरदस्त बैट्समैन, बॉलर, ऑलराउंडर सभी कुछ है हमारे पास। यहाँ पर मैं जसप्रीत बुमराह के साथ गेंदबाजी के मतलब है तो उनको कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, तो वही ए जोन्स के साथ एज अ वाइस कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि मुझे लगता है बुमराह अगर आज भी दो तीन विकेट दो तीन विकेट ले लेते हैं तो ज़रूर आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन। और ए जोन्स का परफॉर्मेंस अभी तक काफ़ी तक अच्छा रहा है, तो एज अ कैप्टन या वाइस कैप्टन आप दोनों तरफ उनको चूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा लोग इन पर भरोसा नहीं करेंगे। अगर आप कर देते और वो सच में फिर से अच्छा परफॉर्मेंस कर जाते तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम है, इसे भी क्लोज करते हैं। पांचवी टीम पर हमें चलना है अब। पांचवी टीम की बात करूं तो यहाँ पर ऋषभ पंत को अकेले को लूंगा, उसके बाद रोहित शर्मा, विराट कोहली, जोन्स, तीन फिर से मेरे पास बैट्समैन रहने वाले, कोरे एंडरसन, हार्दिक पांड्या दो ही ऑलराउंडर रखूंगा और फिर से मैं यहाँ पर पांच गेंदबाजों के साथ जाना चाहूँगा, बुमराह, जय सिंह, मोहम्मद सिराज, अर्शदीप और के माफ़ कीजिएगा एक के निंगजे। तो इस तरह से मेरे पास पांच गेंदबाज रहेंगे जो कि बेस्ट साबित हो सकते हैं आपके लिए, ग्रैंड लीग जिता सकते हैं आपको या फिर आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। यहाँ पर हार्दिक पांड्या को कैप्टन और पंत को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। दोनों अच्छे खासे बैटिंग कर रहे हैं, अच्छे बैटिंग में फॉर्म में है और हार्दिक तो गेंदबाजी में भी विकेट्स ले रहे हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन और पंत को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, पंत भी कंसिस्टेंसी रन बना रहे हैं तो इनको कैप्टन और हार्दिक को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं। चलिए ये भी टीम बहुत ही बढ़िया है, इसे भी क्लोज करते हैं। छठी टीम पर हमें चलना है।
छठी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर फिर से चेंजेस रहने वाले पंत और एम पटेल दोनों को साथ में अभी तक नहीं लिया था, इन दोनों को साथ में ले लूँगा। विराट कोहली, रोंकिन और यादव इस तरह से और जॉनसन इस तरह से चार बल्लेबाज फिर से मेरे पास रहेंगे। जडेजा को अभी तक नहीं लिया था ज़्यादा टीमों में तो इनको ले लूँगा। हार्दिक पांड्या और दुबे को भी मैं इस टीम में भी रखूँगा। तो यहाँ पर अगर आप दुबे नहीं खेलते तो जो प्लेयर आएगा मुझे लगता है यशस्वी जायसवाल की एंट्री हो सकती है, तो उनको आप अपनी टीम में ले सकते हैं। आप अर्शदीप और उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो नेत्रावलकर इस तरह से दो अलग गेंदबाज मैंने यहाँ पर चूज़ किए हैं ताकि आपको अगर ये अच्छा करे तो और भी ज़्यादा फायदा हो। यहाँ पर अगर कैप्टन की बात करूँ तो पंत को कैप्टन और विराट को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों बेस्ट है और अच्छी बैटिंग और कर सकते हैं, तो इसीलिए दोनों के साथ as a captain vice captain आप चाह सकते हैं। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, कोहली को कैप्टन और पंत को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं। सातवीं टीम पर हमें चलना है अब। सातवीं टीम की अगर बात करूँ तो यहाँ पर पंत अकेले फिर से कीपिंग में रहेंगे मेरे पास, इसके अलावा कोई और कीपर नहीं रहेगा। इसके अलावा रोहित शर्मा, विराट कोहली और जोन्स, इस तरह से तीन ही बल्लेबाज मैं इस टीम में रखूंगा। उसके बाद कोरे एंडरसन, अक्षर पटेल और हार्दिक पांड्या, तीन ही ऑलराउंडर रखूंगा। और फिर से गेंदबाजी मजबूत करने जाऊंगा, जय सिंह, मोहम्मद सिराज, उसके बाद अर्शदीप और यहाँ पर के एन केनिंग, इस तरह से चार गेंदबाज। दोस्तों आपको याद है हमने जहां पर भी पहले दो मैचेस खेले वहीं पे ये तीसरा मैच है, तो वहाँ पे गेंदबाजों का ही बोलबाला होता है, तो इसीलिए मैंने ज़्यादा टीमों में गेंदबाजों पर जोर दिया है। तो आपको ग्रैंड लीग जिता जिताने के लिए ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सकता है। यहाँ पर थोड़ा मैंने हटके सोचा है तो ए जोन्स को कैप्टन तो वही रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो उल्टा कर सकते हैं, रोहित को कैप्टन और जोन्स को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। कुल मिला के टीम बहुत ही बढ़िया है, जरूर आप ट्राई कर सकते हैं इस टीम को भी। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं और आठवीं टीम पर हमें चलना है, हमने किस तरह से बनाई है। आठवीं टीम की अगर बात करूं तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे गोस को मैंने फिर से यहाँ पर अकेले को ले लिया है, विराट कोहली और जोन्स दो ही बल्लेबाज इस टीम में रखूंगा मैं। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो जडेजा है, कोरे एंडरसन, अक्षर पटेल, हार्दिक पांड्या, इस तरह से मेरे पास चार ऑलराउंडर है। और चार नहीं माफ़ कीजिएगा, एस्टेलर और दुबे दो और ऑलराउंडर है। और गेंदबाजी में एच सिंह और अर्शदीप सिंह, इस तरह से दो ही गेंदबाज मैं इस टीम में रखूंगा और ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर रखूंगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर पीछे ऐसे है कि यहाँ पर आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों मजबूत चाहिए, तो यहाँ पर इसीलिए इनको सबको साथ में भी मैं ले रहा हूँ। यहाँ पर अक्षर पटेल को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, तो वही थोड़ा मैंने सरप्राइजिंगली अर्शदीप को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है ये भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं और अभी तक कर सकते हैं और आप ज़रूर इन पर भी भरोसा कर सकते हैं। दोनों ज़बरदस्त है, आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, अर्शदीप को कैप्टन और अक्षर को वाइस कैप्टन बना सकते हैं, लेकिन अक्षर पटेल बैटिंग के लिए ऊपर भी आ सकते हैं, तो इसीलिए मैं इनको कैप्टन बना रहा हूँ और बॉलिंग तो करने ही वाले हैं। तो इस तरह से आठवीं टीम भी बहुत ही बढ़िया है, ज़रूर आप ट्राई कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं। नौवीं टीम पर हमें चलना है अब।
नौवीं टीम में मैं एम पटेल को अकेले को लूँगा, मतलब, अ, सभी, अ, ऑप्शन मैंने चूज़ कर लिए हैं। रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, जोन्स, इस तरह से चार बल्लेबाज मेरे पास रहेंगे। अक्षर पटेल, हार्दिक पांड्या दो ही ऑलराउंडर रहेंगे। और फिर से यहाँ पर मेरे पास गेंदबाजी में फिर से मजबूत करने जा रहा हूँ और यहाँ पर बुमराह, सिराज, ए खान और नेत्रावलकर, इस तरह से चार मेरे पास गेंदबाज फिर से मौजूद रहने वाले, जिससे आपको और भी फायदा हो सकता है। सबसे बड़ी बात है, सिराज को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ तो वही वाइस कैप्टन नेत्रावल को बना रहा हूँ, क्योंकि दोनों अगर दो दो तीन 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 विकेट्स भी लेते हैं तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है जो थोड़ा हटके भी है। कुल मिला के एक अच्छी टीम है, थोड़ी रिस्की है लेकिन फायदेमंद साबित हो सकती है। इस टीम को भी क्लोज करते हैं, दसवीं टीम पर चलते हैं। अब दसवीं टीम और आखिरी टीम की बात करूँ तो ऋषभ पंत तो है मेरे पास, उसके बाद रोहित शर्मा, विराट कोहली, ए जोन्स तीन और फिर से बैट्समैन मेरे पास रहने वाले। उसके बाद मेरे पास कोरे एंडरसन, अक्षर पटेल, हार्दिक पांड्या तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर रहने वाले, जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह और यहाँ पर मैंने, अ, नेत्रावलकर को फिर से ले लिया है। अगर देखेंगे तो तीन और यहाँ पर, अ, केंजिंगे, इस तरह से चार बैट्स गेंदबाजी मेरे पास रहने वाले हैं जो कि बेस्ट साबित हो सकते हैं। कुल मिला के एक जबरदस्त बॉलिंग लाइनअप हमारे पास रहने वाली है और काफ़ी फायदा करा के दे सकती है। उसके बाद अक्षर पटेल को कैप्टन, हार्दिक को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। तो कुल मिला के एक ज़बरदस्त टीम बनी है, अच्छी टीम बनी है, ज़रूर आप इस टीम को भी ट्राई कर सकते हैं। अ, आप अगर देखेंगे सभी की सभी टीमें मैंने काफ़ी अच्छी देने की कोशिश की। I hope आप वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों आपको इतना ज़रूर बताऊंगा कि अगर आपको लगता है किसी भी टीम में अगर आप एक आध दो, एक आध दो चेंज करना चाहे तो ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप सब अगर सबकी सब अगर सेम टीम्स लगाएंगे तो सबका जीतना तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन अगर आप कुछ चेंजेस करते हैं और वो अच्छे पड़ जाते तो आपके जीतने के चांसेस उतने ही बढ़ जाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाकर ज्वाइन कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सको किसे ड्रॉप किया गया, उसकी जगह पे किसको लिया गया। साथ ही साथ, अ, कुछ और टीमों के स्क्रीनशॉट भी वहाँ पे शेयर करने की कोशिश करूँगा ताकि आपको और भी फ़ायदा हो सके। तो इसीलिए टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।